हेलो दोस्तों, नमसकाश, स्वागत आप सभी काईटे इस्टेटि पॉंट में, मैं हूँ गिशुक सिंग और आज की वीडियो में हम यहां पे आईसो मेत्रिक सरकल को कैसे ड्रो करते हैं? हम उसके बारे में जानेंगे तो हम 30 mm की दूरी को भरते हैं यहां पर यह देखे 30 mm की दूरी को हमने यहां पर यह 30 mm की दूरी की हमने यहां पर भर ले हाप दूरी अब हम क्या करेंगे एक यहां पर हम सेंटर पॉइंट लेंगे तो सेंटर पॉइंट चाहिए आप यहां पर सीधा 30 mm का ले लो ऐसे ले सकत यह हमने सेंटर पॉइंट ले लिया और अब हमें आसे सरकल बना देंगे तो यह मं देखे यहां पर एक सरकल को मुझरण य SmoothishTI नयम्-म, होगई यहां पर इसको सरकल को अच्छे से हम ढूं कर लेते हैं था हम हम हमने एक circle बाक्स बनाएंगे और एक box हम किस तरीके से बनाएंगे तो हम चारो तरब से एक यहां पर इस तरीके से हम इसको यहां पर box को draw करेंगे तो एक हमने यह line CD खीचती इसके बाद इसके ही parallel यहां पर एक line खीचनी है तो यह हमने scale को सीधा रखा और इसके touch करते हुए यह हमने एक line को draw किया इसके बाद एक यह CD line पर हम यहां पर एक draw करेंगे तो यह तरीके से हमने इसको circle को draw गिया तो यह हमने यहां पर एक circle draw कर लिया अब यह हमें इस circle को हमें एक isometric view में हमें draw करना है तो हमने यहाँ पर A और B इसको A और B दे देंगे Meme कर दिया इसका और यह O बिन्दू दे दिया तो चलिए आओ हम इसको हम किस तरीके से Draw करते हैं Isometric View में तो Isometric View को हमें इस Circle को Isometric में हम किस तरीके से Draw करते हैं तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पर एक हमने यहाँ पर यह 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 रो कर लिया और यहाँ पर कहीं भी एक Center Point ले लेंगे यह हमने Center Point ले लिया Next इसके बाद हम यह जो हमारे पास एक Protector है इसकी सायता से 30 डिग्री Right Side और 30 डिग्री Left Side और एक 90 डिग्री यह हमने एक एक्सेस यहां पर 30 डिग्री पॉइंट मारा एक 90 डिग्री पर पॉइंट मार्क किया और यहां पर एक left side 30 डिग्री पर पॉइंट मार्क किया इसके बाद हमने क्या करना है यह सीधी एक रेखा यहां पर यह यह खीच दिनी है और इसके बाद आप यहां पर खीच इस वाले भी plane में ड्रॉ कर सकते हैं और इस plane में भी ड्रॉ कर सकते हैं तो दोनों में हम यहां पर ड्रॉ करके दिखाएंगे इसमेट्रिक सर्कल भी उड़ी तो चलिए हम तो यह देखी हमने यहां पर एक पहले 90 डिग्री वाला जो हमने यहां पर सेट स्कुरा है और इसकी सहाथा से हम क्या करेंगे यहां पर भी 60 mm की यानि पैरलल्टू यह आपका x-axis है यह y-axis है और यह z-axis है तो पैरलल्टू y-axis हम यहां पर यहां पर एक line को ड्रॉव करेंगे जू कि आपका 16 mm का होगा तो चलिए हम यहां पर 16 mm की line को हमने यह draw कर रहे हैं तो यह हम point हमने जहां mark किया था यहां पर हम इसको set square को लेके जाएंगे और हमने यहां पर एक line को draw कर लिया यह हमने line को draw किया इसके बाद हमें 16 mm की line को हमें mark करना है 16 mm हमें यहां पर लेना है तो यह यहाँ पे इस point ko mila सकते हैं directly हम यहाँ पे इसको मिला दिया यह तो इस तरीक़े से हमने एक यह circle बना लिया जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यह circle sart by sart kıya circle बना हुआ है वही circle हमने यह sorry यहाँ पे एक हमने एक box बना लिया जो कि sixty way sixty का है अब हमें क्या करना है अब हम यह करेंगे इस point को यह जो बड़ा diagonal है इसको हम यहां पर मिला देंगे या फिर आप इसको naming भी दे सकते हैं A B C और D तो अब हमें मिलाना है पहले A और C को तो यह हमने A और C को यहां पर मिला दिया यह A और C को हमने यहां पर बिल्कुल directly ऐसे मिला दिया अब हम मिलाएंगे B और D को तो हमने B और D को मिला दिया यहां पर यह हमने B और D को मिलाया next अब हमें क्या करना है अब जो यह 16 mm था इसका half distance लेंगे तो अब हम हर जगे चारो तरफ से half distance लेंगे इसकी सभी corner पे half distance 30 पे यह mark किया हमने यहां पे 30 पे यहां पे mark करेंगे आप यह आप परकार में भी दूरी भरके आप 30 30 पे mark कर सकते हैं कैसे भी आप mark कर सकते हैं आपको mark करना है तो यह हमने यहां पर 30 mm 30 mm पे हमने mark कर लिया तो यह हमने यहां पर इसका midpoint लिया इसका midpoint लिया इसका midpoint लिया इसका midpoint लिया इसके बाद हमें क्या करना है अब हमें यह चीज हमें यहां पर मिलानी है तो इस बाले point को यहाँ पर यहाँ पर यह बाले point पर मिला देंगे तो इस बाले point पर हमने इसको मिलाया इसके बाद हम इसको number 1 दे देंगे D से 1 और D से 2 D से 2 मिलाना है हमें तो यह हमने यहाँ पर D से 2 को मिला दिया देन अब इसके बाद हमें क्या करना है इसके अपोजिट साइड बेस बी से यहां पर यहां पर हमने इसको टू पॉइंट दे दिया अब बी से थ्री पॉइंट यहां पर देंगे और बी से फोर पॉइंट हमने यहां पर दे दिया तो अब हमें इस तरीके से यहां पे मिलाना है, जो की बी से थ्री, बी से थ्री पॉइंट पे मिलाना है, आप यहाँ पे देखेंगे यह जो पॉइंट मिला है हमें, यह बहुत महत पूईर है, यह ही इंपोर्टन पॉइंट है, क्योंकि यह क्राum की है je Supreme Donets Seconde Soile यह point मिला ठीक है तो अब हमें क्या करना है अब हम जो है यहां पर draw करते हैं तो कैसे draw करते हैं हम यहां पर इसके यह यहां पर एक हम dark sketch को हम use कर रहे हैं और आप यहां पर dark pencil का use करेंगे तो हमें अब यहां पर थोड़ा सा देखने वाली चीज है अब यह हमने जो हमने जो आपका यह परकार है और इसकी जो नौक है हमने बहुत रखा है इस बे और अब हम दूरी भरेंगे यह तीन नमबर तक की तो यह तीन नमबर यहां पर और इधर चान नमबर यह मिलाएंगे तो अब देखेंगे हमने क्या किया यहाँ पे इसकी नौक रखी और यहाँ से इतनी दूरी भरी यह देन यहाँ पे इससे मिलाएंगे तो अब एक आर्क लगाएंगे जो कि आप 4 से 3 तक आर्क लगाएंगे यह हमने 4 से 3 तकार्क लगा लिया इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर D पे पॉइंट पे नौक रखेंगे परकार की और अब आप देखेंगे यह हमने 1 पे देखेंगे यहाँ पे बन पे आ रहा है हमारा और इधर 2 पे आ रहा है तो एक one से two तक का arc लगाएंगे यह हमने एक one से two तक का arc लगा लिया ठीक है अब इतना हो गया हमारा इसके बाद हमें क्या करना है इसके बाद दूस्तों अब हम यह जो हमारा परकार है इसका जो हम जो है जो point है वो हम रखेंगे इस बाले point पे ठीक है और दूरी हम कितनी लेंगे तो दूरी हम इतनी लेंगे इस बाले जितनी तीन पॉइंट ये दूरी हमने ली इतनी ठीक है और ऐसे एक आर्क लगाएंगे जो कि आपका यहाँ पे बिल्कुल आप एग्जेक्ट सही से ना पलें तो यह हमने इसकी दूरी पे यहाँ पे आर्क लगाया यह देखे यह आर्क कंप्रीट हो गया और ऐसे ही आप इधर इस बाले पॉइंट पे रखेंगे और यहाँ पे ऐसे एक आर्क लगाएंगे तो यह आप यहाँ पे थोड़ा सा बिल्कुल इसको मैच कर लें यहाँ पे तो यह आप इधर भी देख लें यहाँ पे बिल्कुल मैच कर रहा है अब आप आर्क लगा देंगे तो यह आप ने यहाँ पे यह आर्क लगा दिया तो अब आप देख पा रहे हैं यह यह आईसोमेट्रिक सरकल यहाँ कम्प्रीटली ड्रो हो चुका है और आप यहाँ पे देख सकते हैं तो यह आईसोमेट्रिक जो की 60 by 60 का यह हमने आईसोमेट्रिक सरकल को ड्रो कर लिया है तो आई होप यह आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा और जिन लोगों को नहीं समझ में आया वो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बता है यहाँ पे चीजों को आप देखना है क्या करना है पहले आप यहाँ पे 16 by 16 का एक यहाँ पे आप यह आप square बनाएंगे यह आप rectangle बनाएंगे यहाँ पे तो इसके बाद एक box बनाने के बाद आपको एक यहाँ पे A से C मिलाएंगे point को दूसरा आप इसके बाद D से B मिलाएंगे और हमें इसका यहाँ पे midpoint लेना है यानि B से C B, C का midpoint 2 point ले लिया हमने C से D का 3 point ले लिया और D से A का 4 point midpoint ले लिया और A से B का हमने 1 point midpoint ले लिया अब हमने परकार की नोग को यहां रखा जैसे कि आपको हम यहां पर बता दे रहे हैं एक बार फिर से परकार की नोग को हमने यहां रखा और दिश्टेंस भरी तीन नमर की यह और हमने एक सीधा आर्क लगाया यह सीधा आर्क लगाया इसके बाद यहां पे हमने इसको रखा परकार की नौक को और सीधा इधर आर्क लगाया इसके बाद हमने इस पॉइंट को हमने इहां रखा ये और हमने इहां से आर्क लगाया जो कि आपका ऐसे आया और दूसरा यहां से हमने इस point को यहां रखा यहां आर्क लगाया तो इस तरीके से यह completely यहां पर आपका तयार हो जाता है जो कि आपको दिखाई दे रहा होगा यह आपका completely यहां पर तयार हो गया है यानि 60 mm का यह circle जो कि isometric circle बोलते हैं इसको thank you for watching मिलते हैं next video तब तक के लिए धन्यवाद जैहन जवाद